नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Vindhya Times में। मैं हूं आपके साथ स्वाति। सीएम मोहन यादव सरकार ने पुलिस विभाग में बड़ा निर्णय लिया है। Madhya Pradesh बैच के तेरह आईपीएस अफसरों को प्रमोशन का लाभ सीएम मोहन यादव की सरकार ने दिया है। लंबे समय से इनके प्रमोशन की कार्रवाई अटकी हुई थी, जो अब पूरी हो गई है। इन आईपीएस अफसरों को प्रमोट करके मोहन यादव की सरकार ने आईजी पुलिस बना दिया है। आदेश के अनुसार मुख्यमंत्री कार्यालय में पदस्थ रहे अंशुमान सिंह, रुचिवर्धन मिश्रा सहित कई अधिकारियों का प्रमोशन कर दिया गया है। हालांकि प्रमोशन के बाद भी इन अधिकारियों के विभागों में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। ये जिस विभाग में पदस्थ थे उसी विभाग में प्रमोशन पाकर भी पदस्थ रहेंगे। जिन अधिकारियों के प्रमोशन हुए हैं उनमें सबसे पहला नाम रुचिवर्धन मिश्रा का है, जो डीआईजी प्रशासन के पद पर थी, उनको प्रमोट करके आईजी प्रशासन बना दिया गया है। चंद्रशेखर सोलंकी खरगोन रेंज के डीआईजी थे, वे यहीं पर अब आईजी बना दिए गए हैं। आइए जानते हैं कि इन अफसरों का प्रमोशन हुआ है। आपको बता दें, अनिल सिंह कुशवाहा जो कि उज्जैन में डीआईजी के पद पर पदस्थ थे, उन्हें आईजी के पद पर उज्जैन पर ही पदस्थ किया गया है। आरआरएस परिहार जो कि जबलपुर में डीआईजी के पद पर पदस्थ थे, उन्हें आईजी के पद पर पदस्थ किया गया है। आर के हिंगड़कर डीआईजी ग्रामीण रेंज इंदौर, आईजी ग्रामीण रेंज इंदौर, यानी कि इन्हें आईजी के पद पर इंदौर में ही पदस्थ किया गया है। अंशुमान सिंह को भी आईजी के पद पर पदस्थ किया गया है। मनीष कपूरिया ये अतिरिक्त पुलिस आयुक्त थे, इन्हें IG law and order Indore में पदस्थ किया गया है। अरविंद कुमार सक्सेना अपर परिवहन आयुक्त, इन्हें आईजी अपर परिवहन आयुक्त कार्यालय ग्वालियर में पदस्थ किया गया है। विनीत खन्ना ये डीआईजी पुलिस हेडक्वार्टर भोपाल में पदस्थ थे, इन्हें आईजी पुलिस हेडक्वार्टर भोपाल में ही पदस्थ किया गया है। हिमानी खन्ना ये डीआईजी पुलिस हेडक्वार्टर भोपाल में थी, इन्हें आईजी के पद पर पदस्थ किया गया है। मिथिलेश शुक्ला को डीआईजी रीवा रेंज में ये पदस्थ थे और इन्हें आईजी रीवा रेंज में ही पदस्थ किया गया है। अनुराग शर्मा ये अतिरिक्त पुलिस आयुक्त भोपाल में पदस्थ थे, जिन्हें आईजी के पद पर पदस्थ किया गया है।